Hello guys, welcome to our YouTube channel Study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस लेके आई हूं। तो देखिए, कल होने वाले कनिष्ठ सहायक के एग्ज़ाम के लिए स्पेशल रिविजनल क्लास चल रही है, जिसका पार्ट वन एंड पार्ट टू हमारे YouTube channel Study with Aim पर अपलोड कर दिया गया है और ये रिविजनल क्लास का पार्ट थ्री है। जिन लोगों ने भी part one and part two नहीं देखा है वो लोग उन वीडियोस को भी देख सकते हैं, आपको इनसे काफ़ी हेल्प मिलेगी कनिष्ठ सहायक एग्ज़ाम में। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा आप लगी सभी लोगों से, जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel Study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 5.5 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। देखिए, इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है आपका, डुंगी पैंतोली आंदोलन किस जिले से संबंधित है? डुंगी पैंतोली आंदोलन संबंधित है आपके चमोली जिले से। देखिए, डुंगी पैंतोली आंदोलन चमोली जिले के डुंगी पैंतोली में बांज का जंगल काटे जाने के विरोध में जनता द्वारा किया गया। यहाँ बांज के जंगल को सरकार ने उद्यान विभाग को हस्तांतरित कर दिया था। महिलाओं के विरोध के बाद सरकार को अपना फैसला वापस लेना पड़ा। अगला क्वेश्चन है, देखिए, राज्य का सबसे पुराना वन्यजीव विहार है। राज्य का सबसे पुराना वन्यजीव विहार है गोविंद वन्यजीव विहार। देखिए, गोविंद वन्यजीव विहार की स्थापना 1955 ईस्वी में की गई। यह वन्यजीव विहार चार सौ पिचासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला है। गोविंद वन्यजीव विहार उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। यहाँ मुख्य रूप से स्नो लेपर्ड, कस्तूरी मृग, भरल, हिमालयी हिमालयन थार, गुलदार, बिल्ली, काला व भूरा भालू, कांकड़, सांभर, सेही आदि जानवर और monal pheasant, low class pheasant, clean चक क्लीच चकोर, गोल्डन ईगल आदि पक्षी हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, हिम तो तेंदुओं की सुरक्षा के लिए स्नो लेपर्ड योजना कब प्रारंभ की गई? हिम तेंदुओं की सुरक्षा के लिए स्नो लेपर्ड योजना जो है ये प्रारंभ की गई आपके 1990-91 में। अगला क्वेश्चन है, राज्य में सर्वाधिक संगमरमर भंडार वाला जिला है। राज्य में सर्वाधिक संगमरमर भंडार वाला जिला है आपका देहरादून जिला। अगला क्वेश्चन है, पेलरगोनियम ग्रेवियोलेंस किसका वानस्पतिक नाम है? पेलरगोनियम ग्रेवियोलेंस वानस्पतिक नाम है आपके जिरेनियम का। देखिए जिरेनियम जो है ये अफ्रीकी मूल का एक शाकीय सुगंध युक्त पौधा है। इसे गुलाब युक्त जिरेनियम भी कहा जाता है। इसका मुख्य उत्पाद सुगंधित तेल है जो इसकी पत्तियों से निकाला जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, किसान रत्न सम्मान योजना कब शुरू की गई? किसान रत्न सम्मान योजना शुरू की गई 2010 में। देखिए 2010 से शुरू की गई इस योजना के तहत कृषि एवं पशुपालन क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले चयनित किसानों को सम्मानित किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड में भकार का उपयोग होता है। उत्तराखंड में भकार का उपयोग होता है खाद्यान्न संग्रह हेतु। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्य में नई कृषि नीति जारी की गई है। राज्य में नई कृषि नीति जारी की गई है 2011 में। अगला क्वेश्चन देखिए, हिमवंत साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन कहाँ से होता है? हिमवंत साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन होता है देहरादून से। अगला क्वेश्चन है आपका, विश्वेश्वर दत्त सकलानी को इंदिरा प्रियदर्शनी वृक्ष मित्र पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया है? विश्वेश्वर दत्त सकलानी को इंदिरा प्रियदर्शनी वृक्ष मित्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, कंडवा नामक आभूषण पहना जाता है। कंडवा नामक आभूषण पहना जाता है पैर में। अगला क्वेश्चन देखिए, वारुणी पंचकोशी यात्रा किस जिले में होती है? वारुणी पंचकोशी यात्रा होती है आपके उत्तरकाशी जिले में। देखिए वारुणी पंचकोशी यात्रा उत्तरकाशी जिले में प्रतिवर्ष एक दिवसीय पंचकोशी यात्रा का पौराणिक विधान है। चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को इसका प्रारंभ मणिकर्णिका और बेड़थी में वरुणा एवं भागीरथी के संगम पर स्नान उपरांत शुरू होता है। यह यात्रा 15 किलोमीटर की पैदल यात्रा है। अगला क्वेश्चन है आपका, नंदा राजजात यात्रा कितने दिनों में पूरी होती है? नंदा राजजात यात्रा पूरी होती है 19 से 20 दिन में। देखिए उत्तराखंड की नंदा राजजात यात्रा गढ़वाल एवं कुमाऊं के सांस्कृतिक एकता का प्रतीक है। यह विश्व की अनोखी पद यात्रा है जिसमें चमोली के कासवा गांव के पास स्थित स्थित नौटी से नंदा देवी मंदिर से परिसर से होमकुंड तक ये यात्रा जाती है और 280 किलोमीटर की ये यात्रा है जो 19 से 20 दिन में पूरी की जाती है। नंदा राजजात यात्रा प्रत्येक 12 वर्षों में होती है।
बारह वर्ष में एक बार होती है। यह यात्रा चांदपुर गढ़ी के वंशज काशवा गांव के राजकुंवरों के नेतृत्व में आयोजित की जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, चमोली के आदि बद्री धाम में अब नौठा कौतिक उत्सव को किस नाम से मनाया जाने लगा है? चमोली के आदि बद्री धाम में अब नौठा कौथिक उत्सव जो है इसको हिमालयी महोत्सव के नाम से मनाया जाने लगा है। नौठा कौतिक उत्सव गढ़वाल व कुमाऊं क्षेत्र का प्रसिद्ध उत्सव है जो बैशाख के पांचवें सोमवार या ज्येष्ठ के प्रथम सोमवार को आयोजित होता है। गढ़वाल क्षेत्र के चमोली के आदि बद्री धाम में तथा कुमाऊं क्षेत्र के देवीधुरा, पूर्णागिरी और सोमेश्वर में कौथिक जो है विशेष रूप से मनाया जाता है। चमोली के आदि बद्री धाम में अब नौठा कौतिक उत्सव को हिमालय महोत्सव के नाम से मनाया जाने लगा है। अगला क्वेश्चन है आपका, पाताल भुवनेश्वर किस पाताल भुवनेश्वर मंदिर किस जिले में स्थित है? पाताल भुवनेश्वर मंदिर स्थित है आपका पिथौरागढ़ जिले में। अगला क्वेश्चन देखिए, अलकनंदा व पिंडर नदी का संगम किस स्थान पर होता है? अलकनंदा व पिंडर नदियों का संगम होता है आपका कर्णप्रयाग में। अगला क्वेश्चन है, यमताल किस जिले में स्थित है? यमताल स्थित है आपके टिहरी जिले में। यमताल टिहरी के सहस्त्रताल के ही समीप है जो सदैव बर्फ से ढका रहता है। अगला क्वेश्चन देखिए, कनकपाल किस वंश का शासक था? कनकपाल था आपके पंवार वंश का शासक। अगला क्वेश्चन देखिए, खगमरा किले का निर्माण किसने करवाया था? खगमरा किले का निर्माण कराया था राजा भीष्मचंद्र ने। अगला क्वेश्चन देखिए, गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन 1928 में किया गया। गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन 1928 में किया गया जयानंद भारती द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए, किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए देवभूमि शब्द आया है? उत्तराखंड के लिए देवभूमि शब्द आया है आपके ऋग्वेद में। अगला क्वेश्चन देखिए, महात्मा गांधी ने अनासक्ति योग टीका कहाँ लिखी? महात्मा गांधी ने अनासक्ति योग टीका लिखी है आपके कौसानी में। कौसानी बागेश्वर से लगभग उनचालीस किलोमीटर पश्चिम में कोशी और गरुड़ गंगा नदियों के बीच पिंगनाथ पहाड़ी पर स्थित है। कौसानी का पुराना नाम अगर आपसे पूछा जाता है तो उसका पुराना नाम है बलना। कहा जाता है कि कौशिक मुनि की तपस्थली होने के कारण कौशिक नाम पड़ा। उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में महात्मा गांधी कौसानी आए और 12 दिन तक यहीं रहे और यंग इंडिया के अपने एक लेख में उन्होंने कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड कहा। गांधी ने जिस स्थान पर प्रवास किया था उसे अनासक्ति आश्रम नाम दे दिया गया, क्योंकि यहीं पर उन्होंने गीता का अनासक्ति योग टीका लिखी। अगला है आपका देखिए, टिहरी राज्य किस तिथि को उत्तर प्रदेश में सम्मिलित हुआ? टिहरी राज्य उत्तर प्रदेश में सम्मिलित हुआ एक अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को। अगला क्वेश्चन है आपका, सल्ट की घटना किस वर्ष हुई? सल्ट की घटना हुई थी 5 सितंबर 1942 ईस्वी को। अगला क्वेश्चन देखिए, वशिष्ठ गुफा, वशिष्ठ कुंड और वशिष्ठाश्रम किस पर्वत पर स्थित है? वशिष्ठ गुफा, वशिष्ठ कुंड और वशिष्ठाश्रम स्थित है आपके विसोम पर्वत पर। अगला क्वेश्चन देखिए, गोरखों ने कुमाऊं पर कब अधिकार कर लिया था? गोरखों ने कुमाऊं पर अधिकार किया था 1790 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है आपका, गढ़देश सेवा संघ का नाम बदलकर क्या रखा गया है? गढ़देश सेवा संघ का नाम बदलकर रखा गया है हिमालय सेवा संघ। देखिए 1938 में पृथक राज्य की मांग हेतु श्रीदेव सुमन ने दिल्ली में गढ़देश सेवा संघ नाम से एक संगठन बनाया। बाद में इस संगठन का नाम हिमालय सेवा संघ हो गया। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड युवा परिषद का गठन कब किया गया? उत्तराखंड युवा परिषद का गठन किया गया है 1976 ईस्वी में। 1976 ईस्वी में उत्तराखंड युवा परिषद का गठन किया गया। परिषद के सदस्यों ने व्यापक रूप से आंदोलन चलाया। 1978 में इसके सदस्यों ने संसद का भी घेराव करने की कोशिश की और गिरफ्तारियां दी। इस परिषद का गठन पृथक राज्य हेतु किया गया था, तो आप ये ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है आपका, मथुरा प्रसाद मठपाल को साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला? मथुरा प्रसाद मठपाल को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला 2015 में। अगला क्वेश्चन है आपका, थोड़े से उपकरणों की सहायता से प्रकाशमिति पर शोध करने वाले वैज्ञानिक थे। थोड़े से उपकरणों की सहायता से प्रकाशमिति पर शोध करने वाले वैज्ञानिक थे आपके देवी दत्त पंत। देखिए देवी दत्त पंत का जन्म 1919 ईस्वी में पिथौरागढ़ जिले के दयोराड़ी गांव में हुआ था। उन्होंने देवा सिंह बिष्ट राजकीय कॉलेज नैनीताल में फोटोफिजिक्स प्रयोगशाला की स्थापना की एवं थोड़े से उपकरणों की सहायता से प्रकाशमिति से संबंधित शोध कार्य प्रारंभ किया। इस प्रयोगशाला की सबसे बड़ी व पहली सफलता थी फ्रोजन यूरेनल सॉल्ट के जटिल स्पेक्ट्रा के लिए उत्तरदायी वर्ग की पहचान करना। 1973 ईस्वी में वे कुमाऊं विश्वविद्यालय के संस्थापक उपकुलपति नियुक्त हुए। अगला है, सबसे पुरानी सूती वस्त्र मिल कहाँ स्थित है? सबसे पुरानी सूती वस्त्र मिल स्थित है आपके काशीपुर में। देखिए काशीपुर को काशीनाथ अधिकारी ने बसाया था। सेन ऐसा माना जाता है कि यहाँ स्थित द्रोण सागर पांडवों ने बनाया था। इस द्रोण सागर के पास उज्जैन नामक किला है। यहाँ कत्यूरी व चंद राजाओं द्वारा निर्मित तीन गढ़ हैं जो रामपुर, जो हैं आपके रामपुर, लक्ष्मणपुर व चैतान कहलाते हैं। अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में इसे नगर क्षेत्र बनाया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, Patanjali herbal and Patanjali herbal एवं फूड पार्क किस जिले में स्थित है? पतंजलि हर्बल एवं फूड पार्क स्थित है आपके हरिद्वार जिले में। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्य में राज्य में आधारिक संरचनाओं के विकास हेतु पीपीपी मॉडल अपनाया गया। राज्य में आधारित राज्य में आधारिक संरचनाओं के विकास हेतु पीपीपी मॉडल अपनाया गया 2012 से। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से राज्य व कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय है। जनसंख्या की दृष्टि से राज्य व कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय है थारू जनजाति समुदाय। अगला देखिए, सेलकू होना चाहिए यहाँ पे। सेलकू मेला किस जनपद में आयोजित होता है? देखिए सेलकू मेला जो है ये आयोजित होता है आपके उत्तरकाशी जनपद में। सेलकू मेला प्रतिवर्ष पाँच से दस सितंबर पाँच से दस सितंबर के बीच सीमांत जनपद उत्तरकाशी में गढ़वाल की कोलकाता एवं राज्य सरकार की जनोपयोगी नीतियों पर आधारित मेले का आयोजन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, क्वानू मेला किस क्षेत्र में लगता है? क्वानू मेला लगता है आपके जौनसार क्षेत्र में। क्वानू मेला चकराता देहरादून में लगता है। जौनसार की परंपरागत एवं प्रसिद्ध बूढ़ी दीपावली के कई चरणों जैसे रण दीपावली, औंस दीपावली तथा तेजन दोई दीपावली के उपलक्ष्य में क्वानू मेले का आयोजन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, जगतराम वर्मा व फकीरा सिंह चौहान हैं। जगतराम वर्मा व फकीरा सिंह चौहान हैं जौनसारी गायक। अगला क्वेश्चन है आपका, चाली और भौर के अंत होने वाले मंडाण नृत्य को कहा जाता है। चाली और भौर के अंत होने वाले मंडाण नृत्य को कहा जाता है केदार नृत्य। अगला क्वेश्चन है आपका, राज्य की लोक भाषा में कितने फिल्मों का निर्माण शुरू हुआ? राज्य की लोक भाषा में फिल्मों का निर्माण शुरू हुआ आपके उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी से। अगला देखिए, राज्य के राज्य में दून कहा जाता है, राज्य में दून कहा जाता है संरचनात्मक घाटियों को। अगला क्वेश्चन है, उत्तरकाशी तथा तिब्बत को कौन सा दर्रा जोड़ता है? उत्तरकाशी तथा तिब्बत को जोड़ने वाला दर्रा है आपका थांगला दर्रा। अगला क्वेश्चन देखिए, पूर्वी रामगंगा नदी कहाँ से निकलती है? पूर्वी रामगंगा नदी जो है ये आपकी निकलती है पोटिंग ग्लेशियर से, पोटिंग हिमनद से निकलती है पूर्वी रामगंगा नदी। अगला क्वेश्चन है आपका, भागीरथी व भिलंगना नदी का संगम स्थल है। भागीरथी व भिलंगना नदी का संगम स्थल है आपका गणेश प्रयाग। अगला देखिए, मिलम हिमनद की लंबाई कितनी है? मिलम हिमनद की लंबाई है 16 किलोमीटर। देखिए मिलम हिमनद जो है ये पिथौरागढ़ नगर से लगभग 200 किलोमीटर उत्तर में मुनस्यारी तहसील में स्थित है। इस ग्लेशियर की लंबाई 16 किलोमीटर है। शुद्ध रूप से कुमाऊं मंडल का यह सबसे बड़ा ग्लेशियर है। इस ग्लेशियर से पिंडर की नदी, पिंडर की सहायक नदी मिलम व काली की सहायक नदी गोरी गंगा नदियां निकली है। अगला क्वेश्चन है आपका, सूर्यकुंड किस जिले में स्थित है? सूर्यकुंड स्थित है आपके उत्तरकाशी जनपद में। अगला क्वेश्चन है आपका, कौन सा बुग्याल बद्रीनाथ के चारों ओर फैला है? बद्रीनाथ के चारों ओर फैला है आपका कैला बुग्याल। अगला क्वेश्चन देखिए, कोणधारी वन उत्तराखंड में कितने मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं? देखिए कोणधारी वन जो है ये उत्तराखंड में 900 से लेकर 1800 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। कोणधारी वन उत्तराखंड में ऐसे वन हैं जो 900 से लेकर 1800 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। चीड़ इनका प्रमुख वृक्ष है कोणधारी वन का, आप ये ध्यान दें। अगला क्वेश्चन है आपका, Indian Institute of Ayurvedic for Drug Research स्थित है। Indian Institute of Ayurvedic for Drug Research स्थित है आपके अल्मोड़ा में। देखिए अल्मोड़ा ताड़ीखेत में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, सोना नदी वन्य जीव विहार किस जनपद में स्थित है? सोना नदी वन्य जीव विहार स्थित है पौड़ी गढ़वाल में। सोना नदी वन्य जीव विहार की स्थापना उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में हुई। यह वन्य जीव विहार 301 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला है। सोना नदी वन्य जीव विहार पौड़ी जनपद में स्थित है, आप ये ध्यान दें। अगला क्वेश्चन देखिए, मिश्रित वन खेती मॉडल किसने तैयार किया? मिश्रित वन खेती मॉडल तैयार किया है जगत सिंह चौधरी ने। देखिए कोट मल्ला जो रुद्रप्रयाग में स्थित है, कोट मल्ला रुद्रप्रयाग निवासी जगत सिंह चौधरी ने विगत 30 वर्षों की मेहनत से मिश्रित वन खेती का मॉडल तैयार किया है। उनका मानना है कि उत्तराखंड हिमालय सहित संपूर्ण देश ही नहीं बल्कि विश्व के लिए मिश्रित वन खेती को अपनाया जाना पारिस्थितिकी संतुलन, पर्यावरण संरक्षण, जल संरक्षण के साथ साथ सतत आर्थिक विकास के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। उनके इस सफल प्रयास के लिए आर्यभट्ट सम्मान 2006 इन्हें दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, मदमहेश्वर मंदिर कौन से शिखर पर स्थित है? मदमहेश्वर मंदिर जो है ये स्थित है आपके चौखंबा शिखर पर। देखिए मदमहेश्वर मंदिर रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है, जिसे द्वितीय केदार कहा जाता है। यह मंदिर चौखंबा शिखर पर स्थित है और पांडव शैली में निर्मित इस मंदिर में भगवान शिव की नाभि की पूजा होती है। अगला देखिए, हेमवती नंदन बहुगुणा ने लोकतांत्रिक समाजवादी पार्टी का गठन कब किया? हेमवती नंदन बहुगुणा ने लोकतांत्रिक समाजवादी पार्टी का गठन किया उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में। हेमवती नंदन बहुगुणा के जन्म की अगर हम बात करें तो इनका जन्म 1919 ईस्वी में पौड़ी के बुधानी गांव में हुआ था। इन्हें गढ़वाल का चंदन कहा जाता है। चंद्रभानु गुप्त जी द्वारा इन्हें नटवर लाल की उपाधि दी गई। अगला देखिए, देहरादून में घंटाघर की नींव किसने रखी? देहरादून में घंटाघर की नींव रखी है सरोजिनी नायडू ने। देखिए देहरादून में घंटाघर की नींव 24 जुलाई 1948 ईस्वी में रखी गई। इसकी नींव तत्कालीन राज्यपाल सरोजिनी नायडू ने रखी। घंटाघर का उद्घाटन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में लाल बहादुर शास्त्री ने किया। और घंटाघर की ऊंचाई की अगर हम बात करें तो इसकी ऊंचाई पिचासी मीटर है। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल का अशोक किसे कहा जाता है? गढ़वाल का अशोक कहा जाता है अजय पाल को। देखिए अजय पाल गढ़वाल के परमार वंश का सैंतीसवां राजा था। कार्यकाल की अगर हम बात करें तो इसका कार्यकाल 1490 ईस्वी से लेकर 1519 ईस्वी तक अजयपाल का कार्यकाल रहा। अजयपाल ने अपनी राजधानी देवलगढ़ 1512 ईस्वी में राजप्रसाद बनवाया और इसने 1517 ईस्वी को राजधानी श्रीनगर स्थानांतरित की। अजयपाल को गढ़वाल का कृष्ण भी कहा जाता है, ये भी ध्यान दें आप। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई? प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई 7 अप्रैल 1973 को। देखिए प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 7 अप्रैल 1973 को हुई, जिसके अंतर्गत आरंभ में 9 बाघ अभ्यारण्य बनाए गए। आज इनकी संख्या बढ़कर बावन हो गई है। अगला क्वेश्चन है आपका, उच्च स्थलीय पौध शोध संस्थान कहाँ स्थित है? उच्च स्थलीय पौध शोध संस्थान स्थित है आपके श्रीनगर में। देखिए श्रीनगर का पुराना नाम है ब्रह्म क्षेत्र या श्री क्षेत्र और इसको गढ़वाल का दिल्ली भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, कालिदास की जन्मस्थली माना जाता है। कालिदास की जन्मस्थली माना जाता है कविल्टा को। देखिए, कविल्टा जो है ये रुद्रप्रयाग जनपद में काली मठ के पास स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रसिद्ध सोमेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण 1700 ईस्वी में कराया था। प्रसिद्ध सोमेश्वर मंदिर महा, सोमेश्वर महादेव मंदिर जो है इसका निर्माण 700 ईस्वी में राजा सोमचंद ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है आपका, देवप्रिया का प्रसिद्ध रघुनाथ मंदिर किस शैली का है? देवप्रिया का प्रसिद्ध रघुनाथ मंदिर है आपका द्रविड़ शैली का। अगला क्वेश्चन है, लाल कुआँ को नगर पंचायत का दर्जा कब दिया गया? लाल कुआँ को नगर पंचायत का दर्जा दिया गया है 1978 ईस्वी में। देखिए, लाल कुआँ जो है ये नैनीताल जिले में स्थित एक नगर है जो कुमाऊं मंडल के अंतर्गत आता है। लाल कुआँ बिड़ला समूह की एक बड़ी पेपर मिल के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। 23 दिसंबर 1975 को लाल कुआँ को राजस्व ग्राम घोषित किया गया और 1978 ईस्वी में इसे नगर पंचायत का दर्जा दिया गया। अगला क्वेश्चन है आपका, कुमाऊं का चाणक्य किसे कहा जाता है? कुमाऊं का चाणक्य कहा जाता है हर्षदेव जोशी को। देखिए, हर्षदेव जोशी को कुमाऊं का चाणक्य कहा जाता है। इन्हें कुमाऊं का शिवाजी भी कहा जाता है। राहुल सांकृत्यायन ने इन्हें विभीषण की संज्ञा दी थी। हर्षदेव जोशी के पिता का नाम अगर आपसे पूछा जाए तो इनके पिता का नाम है शिवदेव जोशी। इन्हें कुमाऊं का बैरम खां कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की स्थापना कब हुई? टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की स्थापना हुई 12 जुलाई 1988 ईस्वी को। देखिए, फरवरी उन्नीस सौ नवासी से टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ने टिहरी जल परियोजना का कार्यभार संभाला। देखिए, टिहरी बांध की अगर हम बात करें, टिहरी बांध बनाने की जो स्वीकृति है ये योजना आयोग द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में दी गई। यह परियोजना भागीरथी एवं भिलंगना नदी के संगम पर स्थित है। टिहरी बांध एशिया का सबसे ऊंचा व दुनिया का चौथा सबसे ऊंचा बांध है। इसकी ऊंचाई की अगर बात की जाए तो दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर टिहरी बांध की ऊंचाई है। इस बांध का डिजाइन जेम्स ब्रून ने किया था। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए, मसूरी में इंटरनेशनल स्कूल की स्थापना कब हुई? मसूरी में इंटरनेशनल स्कूल की स्थापना हुई उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। इसके अलावा देखिए, सेंट जॉर्ज विद्यालय की स्थापना मसूरी में अठारह सौ तिरपन ईस्वी में हुई। वुड स्टॉक की स्थापना मसूरी में हुई 1901 ईस्वी में। लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी भी मसूरी में स्थित है, तो आप ये भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है आपका, जिया रानी का मेला किस स्थान पर लगता है? जिया रानी का मेला लगता है आपके रानी बाग में। देखिए रानी बाग जो है नैनीताल जिले में स्थित है। इसका पुराना नाम था चित्रशिला। चित्रशिला रानी बाग का पुराना नाम था। रानी बाग में जिया रानी का मेला लगता है। इसके अलावा देखिए शीतला माता का मंदिर और मार्कंडेय ऋषि की तपस्थली रानी बाग में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका, मनोहर श्याम जोशी को किस उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? मनोहर श्याम जोशी को क्याप उपन्यास के लिए, क्याप नामक उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। मनोहर श्याम जोशी का जन्म 1935 ईस्वी को अजमेर मेहुआ में हुआ, लेकिन ये मूल रूप से अल्मोड़ा के निवासी थे। अल्मोड़ा के थे, इनका मूल जो निवास स्थान था ये अल्मोड़ा में था। उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में दूरदर्शन पर पहला नाटक हम लोग धारावाहिक मनोहर श्याम जोशी ने लिखा। मनोहर श्याम जोशी को 2006 में क्याप उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्याप व कसब इनके कुमाऊनी उपन्यास है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, आप ध्यान दें। अगला है आपका अस्कोट वन्यजीव विहार का क्षेत्रफल कितना है? अस्कोट वन्यजीव विहार का क्षेत्रफल है आपका 600 वर्ग किलोमीटर। देखिए अस्कोट वन्यजीव विहार की स्थापना 1986 ईस्वी में पिथौरागढ़ जिले में की गई। यह वन्य जीव विहार 600 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला है। अस्कोट वन्य जीव विहार कस्तूरी मृग के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, मैथिली शरण गुप्त का जन्म कब हुआ? मैथिली शरण गुप्त का जन्म हुआ 1886 ईस्वी में। देखिए मैथिली शरण गुप्त का जन्म 1886 ईस्वी को चिरगांव उत्तर प्रदेश में हुआ था। मूल नाम था इनका मिथिलादीप नंदिनी शरण। देखिए मैथिली शरण गुप्त ने द्विवेदी जी के नेतृत्व में रहकर सरस्वती पत्रिका के लिए अनेक रचनाएं लिखी। ये दद्दा के नाम से जाने जाते थे। आप ध्यान दें, स्वतंत्रता के बाद ये भारतीय संसद में राज्यसभा के सदस्य मनोनीत किए गए। भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, तिपरा बमक ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तिपरा बमक ग्लेशियर स्थित है आपका चमोली जनपद में। देखिए तिपरा बमक ग्लेशियर गोविंद घाट चमोली में स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की स्थापना कब हुई? उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की स्थापना हुई 17 सितंबर 2014 को। अगला है, सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला है। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला है आपका उधम सिंह नगर जिला। उधम सिंह नगर जिला राज्य का सबसे दक्षिणी जिला है। उधम सिंह नगर जिले के क्षेत्रफल की अगर हम बात करें तो उसका क्षेत्रफल दो हज़ार पाँच।
वर्ग किलोमीटर है। इस जिले की सीमाएँ दो जनपद नैनीताल व चंपावत से मिलती है। उधम सिंह नगर जिले के गठन की अगर बात की जाए तो इसकी गठ, इसका गठन हुआ 30 सितंबर 1900 को। उधम सिंह नगर जिले का लिंगानुपात 920 है और कुल साक्षरता दर है यहाँ पे तिहत्तर दशमलव एक जीरो प्रतिशत, जिसमें महिला साक्षरता दर है चौंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत और पुरुष साक्षरता दर है इक्यासी इक्यासी प्रतिशत। सारी चीज़ें ध्यान दें आप। अगला देखिए, 1930 ईस्वी में अल्मोड़ा में स्वाधीन प्रजा नामक साप्ताहिक पत्र का संपादन किसने किया? 1930 ईस्वी में अल्मोड़ा में स्वाधीन नामक स्वाधीन प्रजा नामक साप्ताहिक पत्र का संपादन किया विक्टर मोहन जोशी ने। देखिए, मोहन जोशी ने ईसाई धर्म को अपना लिया था, जिसके बाद इनका नाम विक्टर जोसेफ हो गया था। इन्होंने अल्मोड़ा में क्रिश्चियन यंग पीपल्स सोसाइटी की स्थापना की और 1930 ईस्वी को अल्मोड़ा झंडा सत्याग्रह का नेतृत्व जो है ये मोहन जोशी ने किया था। अगला देखिए, मंसार का मेला किस जनपद में लगता है? मंसार का मेला लगता है आपके पौड़ी गढ़वाल में। अगला क्वेश्चन है आपका, नैनीताल राजभवन की नींव कब पड़ी? नैनीताल राजभवन की नींव पड़ी 27 अप्रैल अठारह सौ सतानवे ईस्वी में। देखिए 1900 ईस्वी में राजभवन बनकर पूर्ण तैयार हो गया। उच्च न्यायालय भवन या राजभवन का निर्माण सर सेंटोनी मैकडोनल्ड ने किया था, जो कि एक गौथिक शैली में बना है। ये ध्यान दें आप, जो राजभवन है ये बना है आपका गौथिक शैली में। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड में किसके जन्म दिवस को प्रेरणा दिवस के रूप में मनाया जाता है? उत्तराखंड में नरेंद्र सिंह नेगी के जन्म दिवस को प्रेरणा दिवस के रूप में मनाया जाता है। देखिए प्रेरणा दिवस कब होता है अगर क्वेश्चन पुटअप किया जाता है तो ये होता है आपका 12 अगस्त को। अगला है आपका देखिए, प्रसिद्ध रोबस गुफाएं कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध रोबस गुफाएं स्थित है आपके गुच्चू पानी देहरादून में। अगला है गोल्डन वैली किसका उपनाम है? गोल्डन वैली उपनाम है बागेश्वर का। अगला देखिए, जाख मेला किस जिले में लगता है? जाख मेला लगता है आपका रुद्रप्रयाग जिले में। अगला क्वेश्चन है, लड़ीधुरा मेला का आयोजन कब होता है? लड़ीधुरा मेला का आयोजन होता है कार्तिक पूर्णिमा को। देखिए लड़ीधुरा मेला जो है ये चंपावत जिले में लगता है।
चंपावत जिले के बाराकोट में स्थित पमदा के देवी मंदिर में लगता है लड़ीधुरा मेला। इस मेले का आयोजन कार्तिक पूर्णिमा के दिन होता है। इसमें स्थानीय लोग बाराकोट तथा कांकड़ गांव में धुनी बनाकर रात भर गाते हुए देवता की पूजा करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, जौनसारी राजनीति में जनजाति में जौनसारी जनजाति में राजनीतिक जागरूकता का जनक किसे माना जाता है? जौनसारी जनजाति में राजनीतिक जागरूकता का जनक माना जाता है गुलाब सिंह को। अगला क्वेश्चन है आपका, केदारताल किस जिले में स्थित है? केदारताल स्थित है आपका उत्तरकाशी जिले में। देखिए उत्तरकाशी में गंगोत्री से 20 किलोमीटर की दूरी पर थलैया सागर पर्वत श्रृंखला में यह ताल स्थित है, केदार ताल। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष थे। उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष थे डी डी पंत। अगला क्वेश्चन है आपका, बाजपुर शहर किस नदी के तट पर स्थित है? बाजपुर शहर स्थित है धूमा नदी के तट पर। देखिए बाजपुर शहर उधम सिंह नगर जिले में स्थित है, जो धूमा नदी के तट पर स्थित है। बाजपुर का पुराना नाम अगर आपसे पूछा जाए तो इसका पुराना नाम है मुंडिया। यह नगर बाज बहादुर चंद्र द्वारा बसाया गया था। बा, बाजपुर में उन्नीस सौ उनसठ को पहली सहकारी चीनी मिल खोली गई, जो देश में प्रथम सहकारी चीनी मिल थी। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्वनाथ गुफा किस जिले में स्थित है? विश्वनाथ गुफा स्थित है आपके टिहरी जनपद में। विश्वनाथ गुफा टिहरी जनपद के हिंदाव पट्टी केदारनाथ मार्ग पर विश्वनाथ पर्वत पर स्थित है। यह आदि गुरु शंकराचार्य की तपस्थली भी है। यह स्थान या गुफा गुरु वशिष्ठ की तपस्थली के रूप में भी प्रसिद्ध है, आप ये भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए, नंधौर वन्य जीव विहार का गठन कब हुआ? नंधौर वन्य जीव विहार का गठन हुआ 2012 में। नंधौर वन्य जीव विहार वन्य जीवों व वनस्पतियों के संरक्षण हेतु दिसंबर 2012 में नैनीताल में नंधौर नदी के आसपास उधम सिंह नगर के बॉर्डर पर इस वन्य जीव विहार का गठन किया गया है, जिसका क्षेत्रफल 270 वर्ग किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है आपका, विकल्प पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? विकल्प पत्रिका का प्रकाशन किया शैलेश मटियानी ने। अगला क्वेश्चन है, सुमित्रा नंदन पंत को सुमित्रा नंदन पंत की कुमाऊनी भाषा की प्रसिद्ध कविता है। सुमित्रा नंदन पंत की कुमाऊनी भाषा की प्रसिद्ध कविता है बुरुंस।
अगला क्वेश्चन देखिए, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियाँ पुस्तक किसकी है? गढ़वाल की दिवंगत विभूतियाँ पुस्तक है आपके भक्त दर्शन की। देखिए, भक्त दर्शन का जन्म 12 फरवरी 1912 को पौड़ी जिले के भौराड़ गांव में हुआ था। उन्नीस सौ उनचालीस में इनके और भैरव दत्त धूलिया के संपादकत्व में लैंसडाउन पौड़ी से कर्मभूमि नामक साप्ताहिक अखबार का प्रकाशन शुरू हुआ। 12 वर्ष के प्रयासों के बाद इन्होंने गढ़वाल की दिवंगत विभूतियां नामक पुस्तक लिखी। इसके अलावा इन्होंने सुमन स्मृति ग्रंथ, कलाविद बैरिस्टर मुकुंदीलाल स्मृति ग्रंथ व स्वामी राम तीर्थ स्मृति ग्रंथ लिखी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, देखिए ध्यान दें आप। अगला है आपका सुमित्रा नंदन, सॉरी गाइस वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube channel study with Aim को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगला देखिए, उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान स्थित है अल्मोड़ा में। अगला क्वेश्चन है, किस पर्यावरण संरक्षक को खान माफियाओं से लोहा लेने वाले के रूप में जाना जाता है? ये पर्यावरण संरक्षक है अवधेश कौशल, जिन्हें पर्यावरण जिन्हें खान माफियाओं से लोहा लेने वाले के रूप में जाना जाता है। पर्यावरण प्रेमी अवधेश कौशल ने उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में देहरादून मसूरी क्षेत्र में खनन को प्रतिबंधित करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर की। उस समय पर्यावरण के मुद्दे पर दायर होने वाली यह प्रथम याचिका थी और फैसला भी उनके पक्ष में ही था। बाद में उन्होंने देहरादून से 11 किलोमीटर दूर स्थित सहस्त्रधारा क्षेत्र में बड़े पैमाने पर पौधारोपण किया। अगला क्वेश्चन है आपका, इंडियन म्यूजिक की रचना किसने की थी? इंडियन म्यूजिक की रचना की स्वामी राम ने। अगला क्वेश्चन देखिए, फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन कब किया गया? फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन किया गया 2001 में। अगला है, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनघनत्व वाला जिला है। 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनघनत्व वाला जिला है उत्तरकाशी जिला। अगला क्वेश्चन है आपका, बोक्सा बिरादरी पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी होता है। बोक्सा बिरादरी पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी होता है तखत। अगला देखिए, खोदरी परियोजना किस नदी पर स्थित है? खोदरी परियोजना स्थित है आपके यमुना नदी पर। अगला है, राज्य में जायका परियोजना किसके सहयोग से चलाई जा रही है? राज्य में जायका परियोजना जो है ये चलाई जा रही है जापान के सहयोग से। अगला क्वेश्चन देखिए, विकलांगों के भरण पोषण हेतु प्रति माह कितने रुपए पेंशन स्वरूप दिया जाता है? विकलांगों के भरण पोषण हेतु प्रति माह आठ सौ रुपये पेंशन स्वरूप दिया जाता है।
अगला देखिए, देवभूमि मुस्कान योजना कब शुरू हुई? देवभूमि मुस्कान योजना शुरू हुई 2009 में। देखिए, देवभूमि मुस्कान योजना 2009 में शुरू की गई। यह योजना समाज के वंचित वर्ग के छात्रों की उत्कृष्ट शिक्षा दिलाने के लिए शुरू की गई। इस योजना के तहत निःशुल्क शिक्षा दी जाती है। इस योजना के लिए राज्य में कुल इकचालीस शिक्षा केंद्र चिन्हित हैं। अगला है, केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान स्थित है रुड़की में। अगला है, उत्तराखंड अक्षय ऊर्जा विकास निगम की स्थापना की गई। उत्तराखंड उत्तराखंड अक्षय ऊर्जा विकास निगम की स्थापना की गई पिथौरागढ़ जनपद में। अगला देखिए, विद्यासागर नौटियाल का जन्म कब हुआ? विद्यासागर नौटियाल का जन्म हुआ 23 सितंबर 1933 को। देखिए, 23 सितंबर 1933 को टिहरी के माली देवल गांव में जन्म लेने वाले प्रसिद्ध कथाकार, स्वतंत्रता सेनानी एवं कम्युनिस्ट नेता विद्यासागर नौटियाल जीवन भर किसान और ग्रामीण जीवन से जुड़ी समस्याओं, आकांक्षाओं व संघर्षों को अपने साहित्य के माध्यम से मुखरित करते रहे। टिहरी राजशाही के विरुद्ध भी उन्होंने संघर्ष किया। यमुना के बागी बेटे, भीम अकेला झुंड से बिछुड़ा, उत्तर बायां है आदि उनकी प्रसिद्ध कृतियां हैं। ये ध्यान दें आप। इन्हें साहित्य सेवा के लिए श्रीलाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान व पहल सम्मान सहित कई सम्मान मिले थे। ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with Aim को जरूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और कल के 31 जो आपका कनिष्ठ सहायक का पेपर है उसके लिए आपको Study with Aim की तरफ से wish you all the best. मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।